UPSC CSAT 2021 में एक Permutation पे बेस्ड क्वेश्चन आया था, तो चलिए देखते हैं। यहां पर आपको क्या करना था, यूजिंग 22333 एज डिजिट्स आपको डिस्टिंक्ट नंबर्स बनाना था जिसका, जिसको, जिसको मतलब बेसिकली वो नंबर जो है वो ग्रेटर देन होना चाहिए 30,000। तो बेसिकली कोई नंबर अगर 30,000 से बड़ा होगा तो उसके 10,000 प्लेसेस पे हमेशा 3 होगा, क्योंकि वही ऑप्शन आपका सबसे ज्यादा है यहाँ पर। अगर इससे बड़ा होता तो वो भी हो सकता था। तो यहाँ पर अगर हम लोग 10,000 प्लेस पर आपका 3 को फिक्स कर देते हैं तो आपका कितना प्लेसेस बचता है, 4। लेकिन आपके पास देखिए कितने कैरेक्टर्स बचे हुए हैं, तो 2 टूज बचे हुए हैं और 2 थ्रीज बचे हुए हैं, तो टोटल प्लेसेस आपके पास कितना है, 4, तो कितना हो गया 4 फैक्टोरियल। लेकिन आपको पता है कि जो रिपीटिंग कैरेक्टर्स होता है उसको, उससे हम लोग को डिवाइड, उससे हम लोग डिवाइड कर देते हैं, तो आपका कितना है, 2 टूज है, तो यहाँ पे 2 फैक्टोरियल हो जाएगा। वैसे 2 थ्रीज है तो कितना हो जाएगा, 2 फैक्टोरियल। तो आपका 4 फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है, 24, 24 डिवाइडेड बाय 4 आपका कितना हो जाएगा, 6। तो यानी ऑप्शन बी 6 जो है वो बिल्कुल सही है।